मुझे पता चल जाया कि लोगों ने लास्ट टाम क्या पिया था या फिर मुझे पता चल जाया कि लोगों ने लास्ट टाम क्या खाया था ये वाला क्योंकि मुझे जानना कि रोज सुपर मेरी कॉफी कौन पी लेता है रिंकी बीटा तुम अभी तक तयार नहीं हुई हाँ मैं बस जाई रही हूँ जल्दी करो बस मैं जल्दी से मने कॉफी पीलू हाँ मेरी कप फिर से खाली है मेरी कॉफी फिर से किस ने पीली मम्मी क्या वो आप है जिसने मेरी कॉफी पी है क्या नहीं तो मुझे कॉफी नहीं पसंद है अच्छा आपको कॉफी नहीं पसंद है वो आप ही दी जिसने मेरी कॉफी पी है क्योंकि आपका लाज ड्रिंग कॉफी है तुम्हें कैसे बता चला? मैं नहीं आपको बताने वाली ये लीजे में लिए दूसरी कॉफी बना के लाईए दीदी चल्दी करो बना मुं स्कूल के लिए लेट हो जाएंगे हाँ बस हो गया सीवेज वाटर? तुम नाली का पानी पीती हो? हाँ क्योंकि हम नाली का पानी पीने से और ब्यूटिफुल हो जाते हैं क्या? ऐसा कुछ नहीं है ये तुमसे किसने बोला? मेरी बेस्ट फ्रेंड ने वो तुमसे जूट बोल रही है नहीं वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है और वो मुसे जूट नहीं बोल सकती है मुझे उस पर पुरा भरोसा है मेरी बेहन कितनी बेवकूफ है हाई बेस्टी हाई क्या तो मैं पता हमें कल फिर से blood donation करना है फिर से blood donation लेकिन हमने तो last week ही किया था ना हाँ लेकिन बहुत लोग है जिने blood की जरूरत है रिंकी हाँ तुमने सही बोला अरे हाँ मुझे आज सुबह ही पता चला कि मेरी बहन नाली का पानी पीती है नई सर मैंने डोनेट करने वाली क्योंकि मैंने last week ही डोनेट किया था अच्छा तो तुम selfish बन रही हो और तुम जैसे बच्चों की हमारे उस्कूल में कोई जरूरत नहीं तो कल से तुम स्कूल मत आना ठीक है सर मैं डोनेट करूंगी लेकिन आप प्लीज मुझे स्कूल से मत निकालिए ठीक है तो कल सुबह जल्दी से स्कूल आ जाना मैंने सुनाया कि कर बलड डोनेशन में प्रिंस्पल का बेटा हेल्प करेगा प्रिंस्पल का पेटा क्या वो डॉक्टर है? हाँ वो डॉक्टर है और हाँ वो बहुत हैंटसम है तो उससे दूरी रहना क्योंकि मैं उसको डेट करने वाली हूँ तुम सोच भी कैसे सकती हो कि वो ऐसी लड़की को डेट करेगा जो कि एक्वेरियूम का पानी पीती है? क्या? नई मैं तो ऐसा नहीं करती हाँ मैं जली से आके सोच आदी क्योंकि कल सुबस हुआ स्कूल जाके बलड डोनेशन जो करना है दीदी क्या आपने सुबसे पानी पीया? हाँ धेर सारा तुमने? हाँ ट्वाइलेट वाटर क्योंकि मेरे फ्रेंड ने बुला ट्वाटर पीने से हमारे स्किन गलो करती है मेरी भेहन इतनी बेकूफ कैसे हो सकती है? हाँ मम्मी दीदी ने मुझे बेकूफ बोया अगर ऐसी बात है तो मैंने एक्सचेंज करने वाली मैं सोच रही हूँ प्रिंस्पल का बेटा इतना भी क्या हैंड सम है कि मेरी फ्रेंड उसके पीछे पागल हो गई है तुम तो प्रिंस्पल के बेटे हो ना? नाइस टू मीट यू मेरा नाम रिंकी है हाँ तुमने सही पहचाना अच्छो ठीक है मुझे जाना हो क्योंकि ब्लड डोनेशन से पहले मुझे बहुत साइच चीजों की तयारी करनी है इसका लास्ट ट्रिंक ब्लड है क्योंकि मैंने लास्ट विक डोनेट किया था? ये किस सरीके का इंसान है?